हेलो दोस्तों सागत है आप सभी का मेरे एक और नई वीडियो में दोस्तों आज हम बात करेंगे गुड़नाइट कौाइल महा जंबू जो की मैक्सवा कुछ गुड़नाइट का कौाइल होता है उसके बारे में और पांच रुपए आला मैगी एक काटून में कितने पीस होते ह और कितने का होलसिल में आता है तो दोस्तों चलिए पहले हम सुरू करते हैं गुड़नाइट कौाइल से दोस्तों इससे पहले इसकी रेट और MRP बताने एक से पहले अगर आप सभी हमारे चैनल पे नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं गुड़नाइट कौाइल तो दोस्तों जैसा कि आप सभी देख रहे हैं ये गुड़नाइट कौाइल है महाजबू और इसमें एक डिब्बे में आठ पीस होता है और एक काटून में 36 पीस होता है तो चलिए इसकी अन्बॉक्स करते हैं ये दोस्तों देखें कुछ इस तरीके खाता है ये देखें ये कुछ इस तरीके खाता है चे ओपर 6 पीस होता है और मैं आपको गिना देता हूं ये एक लाइन में कितने पीस होते हैं एक लैन में ऐसे 3 है और इसके नीचे 3 है 18 पीस नीचे है और इस काटून के उपर 18 पीस और एक डिबे के अंदर कुछ 8 पीस होते हैं जो कि 6 पे 4 पीस फ्री होते हैं टोटल इसके अंदर 16 पीस होता है जैसा कि आप सभी देश सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे पे दो पीस फ्री होता है तो दोस्तों चलिए इसकी होलसेल रेट बान बात करते हैं तो दोस्तों इसकी होलसेल रेट है आपको एक काटून 875 का पढ़ता है तो बात करें कि एक पीस कितने का पढ़ गया तो चलिए दोस्तों 875 डिवाइड बई 36 पीस आपको एक पीस 24 उपए 30 पैसे का पढ़ा मतलब आपको 24 का पढ़ा तो दोस्तों चलिए बात करते हैं मैगी पांच वाले के बारे में तो दोस्तों जैसा कि आप सभी देख रहे हैं यह पांच वाला मैगी है और बात करें एक काटून में कितना आता है इसकी अब काटून बढ़ा हो गया है अब यह काटून में 320 पीस होता है पहले इस तरह कुछ होता था तो दोस्तों चलिए इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं दोस्तों यह कुछ इस तरीके का पैक आता है और इसके उपर एक नैसले का ब्रैंड हुआ इस्टीकर रहता है दोस्तों को देखे यह कुछ रिस तरीक के कमेंगी होता है पांच वाई यह एक पैकेट के ग्राम का बात के आज़े तो एक पैकेट का ग्राम जो है कि 32 ग्राम होता है और इसकी MRP की बात करें तो पांच रुपए इसकी MRP है और बात करें पैक कब हुआ है तो जनवरी 2022 का पैक हुआ है और एकस्पायर सेटेंबर 2022 में होगा तो दोस्तो चलिए इसकी होलसेल रेट जाते हैं तो दोस्तों इसकी wholesale rate है आपको 1490 रुपए का मिल जाता है अगर आप एक retailer है तो आपको 1490 का मिलता है वहीं बात करें कि आपको कितने कपड़ा 1490 को डिवाइड हम कर देंगे 320 पीसे तो 320 पीस कर दीए तो आपको 154 रुपए 65 पैसे कपड़ा अब वहीं बात करें दर्जन में तो आपको एक दर्जन 56 रुपए का मिल जाएगा खुदता अगर आप लेंगे तो 56 का टोटल मिलता है तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह और भी नए नए आइटम के उपर प्राइस के बारे में जानना है तो आप कमेंट कर सकते हैं थैंकि दोस्तों